नमस्कार, मैं निमिष भंसाली और आप देख रहे हैं Talented India News. जरा सोचिए, जरा सोचिए कैसा होता होगा वो पल कि जिस शहर में आप रहते हो, जिस राज्य में आप रहते हो, और एक दिन अचानक ऐसा हो कि उस राज्य में रहने वाले परिवारों की एक सूची जारी हो जाए और उसमें आपका नाम न आए। आप अचानक से उस राज्य के लिए, उस शहर के लिए पराये हो जाते हो। ऐसा ही हो रहा था असम में रहने वाले लोगों के साथ, क्योंकि NRC की सूची वहां जारी होने वाली थी, जो कि अब हो भी चुकी है। यहां पहले हम आपको यह बता दें कि दरअसल NRC है क्या। NRC से पता चलता है कि कौन भारतीय नागरिक है और कौन नहीं है। जिसके नाम इसमें शामिल नहीं होते हैं उन्हें अवैध नागरिक माना जाता है। इसके हिसाब से 25 मार्च 1971 से पहले असम राज्य में रह रहे लोगों को भारतीय नागरिक माना गया है। असम पहला राज्य है जहां भारतीय नागरिकों के नाम शामिल करने के लिए 1951 के बाद NRC को अपडेट किया जा रहा है। NRC का पहला मसौदा 31 दिसंबर और 1 जनवरी की रात के बीच जारी किया गया, जिसमें 1.9 करोड़ लोगों के नाम थे। असम में बांग्लादेश से आए घुसपैठियों पर बवाल के बाद सुप्रीम कोर्ट ने NRC को अपडेट करने के लिए कहा था। NRC का पहला रजिस्टर 1951 में जारी हुआ था। यह रजिस्टर असम का निवासी होने का सर्टिफिकेट है। इस मुद्दे पर असम में कई बड़े और हिंसक आंदोलन भी हुए हैं। 1947 के बाद असम के लोगों का पूर्वी पाकिस्तान में आना जाना जारी रहा। उन्नीस सौ उनासी में असम में घुसपैठियों के खिलाफ ऑल असम स्टूडेंट यूनियन ने एक आंदोलन किया। इसके बाद उन्नीस सौ पिचासी को तब केंद्र में जब राजीव गांधी की सरकार थी, उन्होंने असम गण परिषद से समझौता किया और इसी के तहत 1971 में पहले से जो भी बांग्लादेशी असम में घुसे थे उन्हें भारत की नागरिकता दी जाएगी। असम में राष्ट्रीय नागरिकता रजिस्टर यानी कि NRC की फाइनल लिस्ट अब जो है वो जारी कर दी गई है। यहाँ के लोगों के लिए शनिवार का दिन महत्वपूर्ण रहा। करीब 41 लाख लोगों की सांसें अटकी हुई थी कि उनका नाम आज जारी होने वाली राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर यानी कि NRC की अंतिम लिस्ट में शामिल होगा या नहीं। वैसे मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने लोगों को यह भरोसा भी दिलाया है कि किसी को इस मामले में डरने की आवश्यकता नहीं है। सिर्फ NRC में नाम नहीं होने के कारण किसी को विदेशी या बाहरी नहीं मान लिया जाएगा। इसका फैसला जो है वो समुचित कानूनी प्रक्रिया के बाद सिर्फ फॉरेनर्स ट्रिब्यूनल यानी कि एफटी वो ही ले लेगा।
आज असम में गुवाहाटी समेत कई संवेदनशील इलाकों में धारा 144 लागू कर दी गई है। मुख्यमंत्री के अनुसार केंद्र सरकार ने राज्य प्रशासन की सहायता के लिए पर्याप्त संख्या में अर्धसैनिक बल भी मुहैया कराया है। प्रत्येक जिले में उपायुक्तों और एसपी को अतिरिक्त सतर्कता और सुरक्षा व्यवस्था के निर्देश भी दिए गए हैं ताकि कोई हिंसक घटना न हो। कुल तीन करोड़ ग्यारह लाख इक्कीस हजार चार व्यक्तियों को अंतिम NRC सूची में शामिल करने के योग्य पाया गया है, जिसमें से उन्नीस लाख छह हजार छह सौ सत्तावन लोग बाहर हैं जिन्होंने अपने दावे प्रस्तुत नहीं किए थे। इसके परिणाम से संतुष्ट नहीं होने पर विदेशी ट्रिब्यूनल यानी कि फॉरेन ट्रिब्यूनल प्रेस्टिस हजेला असम समन्वयक NRC के समक्ष अपील दायर कर सकते हैं। NRC की जो भी फाइनल लिस्ट है उसे आप NRC Assam dot nic dot in पर जाकर देख सकते हैं। इसमें आप अपना नाम चेक कर सकते हैं। इसके अलावा Assam dot my G O V dot in और Assam dot G O V dot in पर लोग अपना नाम देख सकते हैं। ऐसी ही ताजा खबरों के लिए बने रहिए Talented India News के साथ। नमस्कार।
अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें।